दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Flipkart के ऊपर big billion day sale start हो चुकी है, जो कि 8 अक्टूबर से लेके 15 अक्टूबर तक चलेगी। एंड इसी तरह से अमेजोन की सेल भी स्टार्ट हो चुकी है। बट आज की इस वीडियो में हम Flipkart के ऊपर जो सेल चल रही है BIG Billion Day Sale, इस सेल के दौरान जो आपको क्रेडिट कार्ड के ऊपर ऑफर मिल रहे हैं उन सभी ऑफर के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप मैक्सिमम डिस्काउंट किस तरह से ले सकते हैं Flipkart की BIG Billion Day Sale के अंदर। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको वीडियो के लास्ट में कुछ डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट को बाई करके दिखाऊंगा और आपको उन सभी ऑफर को अप्लाई करके दिखाऊंगा जो कि अभी आपको Flipkart की BIG Billion Day Sale के अंदर मिल रहे हैं और आप किस तरह से मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं, सभी कुछ आपको प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं। एंड इस वीडियो के अंदर हम Flipkart Axis bank credit card और normal Axis bank credit card के जो ऑफर हैं उनके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए अब हम फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि Flipkart big billion day sale के अंदर जो आपको क्रेडिट कार्ड पे ऑफर मिल रहा है वो कौन-कौन से क्रेडिट कार्ड है। तो सबसे पहले आपको Flipkart के ऊपर जो BIG Billion Day Sale है इसके अंदर आपको आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड के ऊपर ऑफर मिलेगा। आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड के अंदर जो अमेजॉन वाला आईसीआईसीआई का क्रेडिट कार्ड है उसके ऊपर आपको ऑफर नहीं मिलेगा। और साथ में आपको Axis Bank के जो क्रेडिट कार्ड हैं उन सभी के ऊपर ऑफर मिलेगा। लेकिन जो Flipkart का Axis Bank credit card है और Flipkart का एक और क्रेडिट कार्ड है उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। Flipkart के इन दोनों ही क्रेडिट कार्ड के ऊपर आपको जो ऑफर मिलेंगे वो नॉर्मल क्रेडिट कार्ड से थोड़े से डिफरेंट हैं। किस तरह से आपको इन क्रेडिट कार्ड के जरिए मैक्सिमम डिस्काउंट लेना है अभी मैं आपको बताऊंगा। और दोस्तों अगर आपके पास सिटी बैंक का क्रेडिट कार्ड या फिर कोटक बैंक का क्रेडिट कार्ड है तब आप Flipkart की BIG Billion Day Sale के दौरान ऑफर का फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए अब फाइनली यहाँ ऑफर के बारे में बात करते हैं कि आपको Flipkart के ऊपर जो ऑफर मिल रहे हैं आपको कौन-कौन से ऑफर मिल रहे हैं और किस तरह से आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि Flipkart की BIG Billion Day Sale के अंदर जो आपको ऑफर मिल रहे हैं वो आपको दो कैटेगरी के अंदर मिल रहे हैं। सबसे पहले अगर कैटेगरी की बात की जाए तो यहाँ आपको एक बेस ऑफर मिलेगा और साथ में यहाँ आपको मिलेगा बोनस ऑफर। तो सबसे पहले हम यहाँ बेस ऑफर की बात करेंगे एंड उसके बाद हम यहाँ बोनस ऑफर के बारे में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर बेस ऑफर और बोनस ऑफर की बात कर लेते हैं। तो गाइज अगर यहाँ बेस ऑफर और बोनस ऑफर की अगर टोटल बात की जाए तो आप मैक्सिमम इस सेल के दौरान, जो कि ये सेल 7 अक्टूबर से लेके अर्ली एक्सेस में 7 अक्टूबर से लेके 15 अक्टूबर तक चलने वाली है, आप टोटल सेल के दौरान चौदह हज़ार रुपये तक का मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं दोनों ही ऑफर को मिला के, जिसमें बेस ऑफर होगा आपका और बोनस ऑफर होगा। बेस ऑफर में आप 4,750 तक का मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं और बोनस ऑफर में आप नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये का डिस्काउंट ले सकते हैं। बोनस ऑफर आपको किस तरह से लेना है अभी हम बात करने वाले हैं, don't worry, आपको वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है। चलिए अब सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं ICICI bank, Axis bank, Citi bank और कोटक बैंक के क्रेडिट कार्ड के ऑफर के बारे में। फिलहाल अभी यहाँ पर हम Flipkart Axis bank credit card और Flipkart Axis bank super elite credit card के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। इस क्रेडिट कार्ड के बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे बहुत ही जल्दी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो आपको ऑफर मिलेगा वो किस तरह से मिलेगा। तो गाइस जो आपको Flipkart की BIG Billion Day Sale के अंदर ऑफर मिलेगा वो तीन फेज के अंदर मिलेगा। पहले फेज की अगर बात की जाए तो 7 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर तक आप ऑफर ले सकते हैं अपने क्रेडिट कार्ड के ऊपर। मान लेते हैं कि आपके पास सभी बैंक का एक एक क्रेडिट कार्ड है, तो आपको एक क्रेडिट कार्ड के ऊपर मैक्सिमम डिस्काउंट आप कितना ले सकते हैं, चलिए अब बात करते हैं इस बारे में। तो दोस्तों अगर आप Flipkart की BIG Billion Day Sale के दौरान ग्रोसरी अगर बाई करते हैं तो आप मैक्सिमम डिस्काउंट टू फिफ्टी रुपीज़ का ले सकते हैं। एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन और दे दूं कि फिलहाल जो आपको ऑफर मिलने वाले हैं वो नन ई एम आई ट्रांजेक्शन के बेस पर अलग मिलेंगे, और अगर आप ई एम आई में ट्रांजेक्शन करते हैं तब आपको ऑफर अलग टाइप से मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप सेवन अक्टूबर से लेकर नाइन अक्टूबर के बीच में ग्रोसरी बाई करते हैं तो आपको मैक्सिमम टू फिफ्टी रुपीज़ का डिस्काउंट मिलेगा, चाहे आप ई एम आई में ट्रांजेक्शन करें या फिर नन ई एम आई में करें। एंड सो अगर उसके बाद अगर मोबाइल की बात की जाए तो मोबाइल के ऊपर आपको नन ई एम आई ट्रांजेक्शन के ऊपर एक हज़ार रुपये का मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा सेवन अक्टूबर से लेकर नाइन अक्टूबर के बीच में। और अगर आप ई एम आई में मोबाइल बाई करते हैं, यानी कि इंस्टॉलमेंट में अगर मोबाइल बाई करते हैं तो आपको जो मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा वो पंद्रह सौ रुपये का मिलेगा। एंड अगर अदर कैटेगरी की बात की जाए तो अदर कैटेगरी के अंदर नन ई एम आई ट्रांजेक्शन करने पर आप पंद्रह सौ रुपये का मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर ई एम आई ट्रांजेक्शन की बात की जाए तो ई एम आई ट्रांजेक्शन के अंदर आप सत्रह सौ पचास रुपये का मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं। तो कुल मिला के पहले फेज़ के अंदर आप सात अक्टूबर से लेकर नाइन अक्टूबर के बीच मैक्सिमम सत्रह सौ पचास रुपये का डिस्काउंट ले सकते हैं अपने किसी भी एक क्रेडिट कार्ड के ऊपर। मान लेते हैं कि आपने अपने Axis Bank के किसी भी क्रेडिट कार्ड से, जो भी आपका एक क्रेडिट कार्ड है, आपने उससे मैक्सिमम सत्रह सौ पचास रुपये का डिस्काउंट ले लिया। अब आप अपने उसी क्रेडिट कार्ड के ऊपर फिर से ऑफर लेना चाहते हैं, यानी कि फिर से ऑफर का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको जो शॉपिंग करनी होगी वो सेकंड फेज़ के अंदर करनी होगी। और सेकंड फेज़ जो आपका स्टार्ट होगा वो दस अक्टूबर से लेकर बारह अक्टूबर के बीच होगा। और इस बार जो ऑफर है वो थोड़े से चेंज हो जाएंगे। चलिए अब मैं आपको ऑफर के बारे में समझाता हूं दस से बारह अक्टूबर के बीच जो आपको मिलेगा। अगर दोस्तों आप ग्रोसरी अगर बाई करते हैं तो ऑफर सेम वही रहेगा टू फिफ्टी रुपीज़ का मैक्सिमम। अगर आप मोबाइल बाई करते हैं तो आपको फिर से वही एक हज़ार रुपये का नन ई एम आई ट्रांजेक्शन करने पर एक हज़ार तक का डिस्काउंट मिलेगा। वहीं दोस्तों ई एम आई ट्रांजेक्शन करने पर आपको फिर से वही पंद्रह सौ रुपये तक का डिस्काउंट मिलेगा। एंड गाइस अगर अदर कैटेगरी की बात की जाए तो इस बार अदर कैटेगरी के अंदर जो ऑफर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। यहाँ आपको नन ई एम आई ट्रांजेक्शन करने पे बारह सौ पचास का डिस्काउंट मिलेगा, जो कि अभी आपको पंद्रह सौ रुपये का मिल रहा था। अब यहाँ आपको दस अक्टूबर से बारह अक्टूबर के बीच बारह सौ पचास रुपये का नन ई एम आई ट्रांजेक्शन मिलेगा। एंड उसके बाद ई एम आई ट्रांजेक्शन के ऊपर आपको पंद्रह सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। पहले ये सत्रह सौ पचास रुपये का था, अभी इसको घटा के पंद्रह सौ रुपये का कर दिया गया है। तो कुल मिला के आप अपने सेम क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो आप ऑलरेडी यूज कर चुके हैं उसके ऊपर फिर से मैक्सिमम पंद्रह सौ रुपये तक का डिस्काउंट ले सकते हैं। एंड अब यहाँ थर्ड फेज की अगर बात किया है तो थर्ड फेज जो आपका स्टार्ट होगा वो तेरह अक्टूबर से लेकर पंद्रह अक्टूबर के बीच होगा। और जो आपको ऑफर मिलेंगे थर्ड फेज के अंदर आपके सेम क्रेडिट कार्ड के ऊपर तीसरी बार, वो भी मैक्सिमम पंद्रह सौ रुपये तक के ही आपको डिस्काउंट मिलेंगे। जो सेकंड फेज के अंदर डिस्काउंट रहेगा वो ही सेम डिस्काउंट आपका थर्ड फेज के अंदर रहेगा। तो गाइज ये जो अभी आपको मैंने ऑफर बताए हैं ये आपके नॉर्मल क्रेडिट कार्ड जो आप यूज़ करने वाले हैं उन सभी क्रेडिट कार्ड के ऊपर आपको इस तरह के ऑफर मिलेंगे जो कि बेस ऑफर हैं। एंड फाइनली अब बात करते हैं Flipkart Axis bank credit card और Flipkart Axis bank super elite credit card के बारे में कि इस क्रेडिट कार्ड के ऊपर आपको जो ऑफर मिलेंगे वो किस किस तरह से मिलेंगे। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन से क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग करनी चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर पहले फेज़ की जो कि सेवन अक्टूबर से लेकर नाइन अक्टूबर के बीच चलेगा। तो ग्रोसरी पे आपको यहाँ वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का डिस्काउंट मिलेगा स्टार्टिंग के दिन के अंदर। एंड अगर मोबाइल की बात की जाए तो मोबाइल पे आपको पाँच परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। एंड अभी आपको जो मैंने नॉर्मल क्रेडिट कार्ड के ऊपर ऑफर बताए थे उन क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो आपको डिस्काउंट मिल रहा है वो दस परसेंट के हिसाब से मिल रहा है, जिसके अंदर जो आपको कैपिंग देखने को मिलेगी वो नन ईएमआई ट्रांजेक्शन के ऊपर हज़ार रुपये की मिलेगी और ईएमआई ट्रांजेक्शन करने पर आपको मैक्सिमम पंद्रह सौ रुपये की कैपिंग की गई है नॉर्मल क्रेडिट कार्ड के ऊपर। लेकिन यहाँ Flipkart के जो क्रेडिट कार्ड हैं Axis Bank के, उनके अंदर आपको जो इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा वो पाँच परसेंट के हिसाब से मिलेगा और इसके अंदर जो कैपिंग की गई है यहाँ जो आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं वो केवल पाँच सौ रुपये तक का ले सकते हैं। और आगे की कहानी अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, तो आप वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और मेरी बातों को ध्यान से सुनते रहिए। तो अगर आप ग्रोसरी अगर बाई करते हैं तो यहाँ आपको फर्स्ट फेज़ के अंदर एक सौ पच्चीस रुपये का डिस्काउंट मिलेगा मैक्सिमम। अगर यहाँ मोबाइल की बात की जाए तो मोबाइल पे आपको चाहे आप ईएमआई में बाई करें या फिर नन ईएमआई में, यहाँ आपको पाँच सौ रुपये का मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। अदर कैटेगरी की बात की जाए तो अदर कैटेगरी के अंदर आपको छः सौ पच्चीस रुपये का डिस्काउंट मिलेगा नन ईएमआई ट्रांजेक्शन करने पर। वहीं अगर ईएमआई ट्रांजेक्शन की बात की जाए तो सात सौ पचास रुपये का आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा Flipkart के Axis Bank credit card के ऊपर। एंड अगर यहाँ सेकंड फेज़ की बात की जाए तो सेकंड फेज़ के अंदर आपको सेम ऑफर मिलेंगे एंड थर्ड फेज़ में भी आपको सेम ऑफर मिलेंगे। एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दूं कि अगर आप Flipkart के Axis Bank credit card से किसी तरह की कोई भी शॉपिंग करते हैं तो आपको जो ये डिस्काउंट मिल रहा है पाँच परसेंट का, ये तो आपको इंस्टेंट मिल ही जाएगा, लेकिन इसके अलावा आपको पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक भी मिलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। अभी इसके बारे में मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा विद प्रैक्टिकल। एंड उसके बाद यहाँ आपको एक बात और बता दूं कि अगर आप Flipkart के Axis Bank credit card से ईएमआई पर कोई भी अगर ट्रांजेक्शन करते हैं, किसी भी प्रोडक्ट को अगर आप इंस्टॉलमेंट पे बाई करते हैं, तो जो आपको पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक मिलता है फिर वो नहीं मिलेगा। चलिए अब एक एग्जांपल से समझ लेते हैं कि आपको कौन से क्रेडिट कार्ड से प्रोडक्ट को बाई करना चाहिए। मान लेते हैं कि हम एक लाख रुपए का कोई भी प्रोडक्ट बाई कर रहे हैं Flipkart की BIG Billion Day Sale के अंदर, तो यहाँ अगर दस परसेंट के हिसाब से देखा जाए, जो कि नॉर्मल क्रेडिट कार्ड के ऊपर आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, तो यहाँ दस परसेंट के हिसाब से आपको मोबाइल के ऊपर केवल एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप बिना किसी इंस्टॉलमेंट के मोबाइल को बाई करते हैं। मान लेते हैं कि हम एक लाख रुपये का मोबाइल बाई कर रहे हैं, तो यहाँ आपको एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलेगा केवल नन ईएमआई ट्रांजेक्शन के ऊपर। अगर आप उसी मोबाइल को ईएमआई में कन्वर्ट करके अगर बाई कर रहे हैं, कुल मिलाकर इंस्टॉलमेंट पर ख़रीद रहे हैं, तब आपको मैक्सिमम जो डिस्काउंट मिलेगा वो मिलेगा पंद्रह सौ रुपये का। वहीं अगर आप इसी मोबाइल को, यानी कि जो आप एक लाख रुपए की शॉपिंग कर रहे हैं, एक लाख रुपए का जो प्रोडक्ट आप बाई कर रहे हैं, अगर आप इसको Flipkart के Axis Bank credit card से बाई करते हैं तो यहाँ आपको जो पहला डिस्काउंट मिलेगा वो पाँच परसेंट के हिसाब से पाँच सौ रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड उसके बाद आपको जो बाकी का पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा उसके हिसाब से देखा जाए तो यहाँ आपको चार हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये का एक कैशबैक अलग से मिल जाएगा। चार हज़ार नौ सौ पचहत्तर का जो डिस्काउंट आपको मिल रहा है, पाँच सौ रुपये एक लाख रुपए में से घटाने के बाद जो आपका ninety nine thousand five hundred rupees की जो अमाउंट बचेगी उसके ऊपर आपको पाँच परसेंट का कैशबैक अनलिमिटेड मिलेगा। तो ओवरऑल अगर देखा जाए Flipkart के Axis Bank credit card के ऊपर जो आपको फ़ायदा हुआ है, यानी कि प्रॉफिट हुआ है, जो आपको डिस्काउंट मिला है, वो टोटल देखा जाए तो पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये का आपको टोटल डिस्काउंट मिलेगा Flipkart के Axis Bank credit card से शॉपिंग करने पर। तो दोस्तों अगर यहाँ कंपेयर करके देखा जाए तो नॉर्मल क्रेडिट कार्ड के ऊपर आपको पंद्रह सौ रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है एक लाख रुपए की शॉपिंग करने पे। वहीं अगर Flipkart के Axis Bank credit card से अगर आप शॉपिंग करते हैं तो यहाँ आपको पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है। तो अभी आपको बहुत ही क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि कौन से क्रेडिट कार्ड से हमें शॉपिंग करनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा लफड़ा है इस BIG Billion Day Sale के अंदर, इसीलिए इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ ताकि आपके जो सभी कंफ्यूजन है वो दूर हो सके। एंड चलिए दोस्तों फाइनली बात करते हैं बोनस ऑफर के बारे में। अभी जो मैंने आपको ऑफर एक्सप्लेन किए हैं ये तो केवल मैंने आपको बेस ऑफर के बारे में बताया है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं बोनस ऑफर के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बोनस ऑफर का मतलब क्या है। तो बोनस ऑफर का मतलब ये है कि अगर आप एक सर्टेन अमाउंट से ऊपर की अमाउंट का प्रोडक्ट बाई करते हैं तो आपको Flipkart की BIG Billion Day Sale के अंदर एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। इसी को हम बोलते हैं बोनस ऑफर। चलिए मैं आपको टेबल के थ्रू समझाता हूं। तो दोस्तों आपको जो ये बोनस ऑफर मिलेगा वो सेवन स्टेप में, यानी कि सेवन अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से मिलेगा, जिसमें कि अगर फर्स्ट दो कैटेगरी की अगर बात की जाए तो इसके अंदर यहाँ हम सभी कैटेगरीज को शामिल करेंगे, केवल मोबाइल और ग्रोसरी को छोड़ के। तो दोस्तों अगर यहाँ पहले अगर बोनस ऑफर की बात की जाए, अगर आपके कार्ट वैल्यू चौबीस हज़ार नौ सौ नब्बे या फिर अगर उससे ऊपर की हो जाती है टोटल मिला के, तो यहाँ आपको एक्स्ट्रा पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। जो बैंक ऑफर आपको क्रेडिट कार्ड के ऊपर मिलेंगे वो तो आपको मिलने ही मिलने हैं। उसके अलावा अगर आपके कार्ड की वैल्यू, कार्ड का मतलब यह है कि आपने अपने जो Flipkart का जो कार्ड होता है उसके अंदर अगर आपने चौबीस हज़ार नौ सौ नब्बे से ऊपर की अगर आप शॉपिंग करते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। वहीं दोस्तों अगर आपके कार्ड की value seventy four thousand nine hundred ninety nine rupees या फिर इससे अगर ऊपर की हो जाती है, यानी कि अगर आप चौहत्तर हज़ार नौ सौ नब्बे से ऊपर की अगर आप शॉपिंग करते हैं तब आपको बोनस ऑफर के दौरान पंद्रह सौ रुपये का एक एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। तो कुल मिला के आप मैक्सिमम दो हज़ार रुपये तक का डिस्काउंट ले सकते हैं बोनस ऑफर के दौरान, केवल मोबाइल को छोड़ के और ग्रोसरी को छोड़ के अदर कैटेगरी के अंदर। एंड अब फाइनली बात करते हैं यहाँ पर हम केवल मोबाइल के बारे में कि आप मोबाइल के ऊपर जो डिस्काउंट ले सकते हैं बोनस ऑफर के दौरान वो कितना ले सकते हैं और किस किस तरह से ले सकते हैं। तो कुल मिलाकर अगर यहाँ टोटल डिस्काउंट की बात की जाए तो आप पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये का मैक्सिमम बोनस ऑफर ले सकते हैं। अब किस तरह से, चलिए समझाता हूं। तो दोस्तों अगर मान लेते हैं कि आप उन्नीस हज़ार नौ या फिर इससे ऊपर का अगर आप मोबाइल बाई करते हैं तो यहाँ आपको सात सौ पचास रुपये का एक बोनस ऑफर एक्स्ट्रा मिल जाएगा क्रेडिट कार्ड के ऑफर से अलग हटके। एंड अगर आप उनतीस हज़ार नौ सौ नब्बे या फिर इससे ऊपर का मोबाइल बाई करते हैं तब आपको एक हज़ार का बोनस ऑफर अलग से मिलेगा। एंड अगर आप उनतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे या फिर इससे ऊपर का मोबाइल बाई करते हैं तब आपको एक हज़ार का डिस्काउंट और मिल जाएगा। एंड अगर आपके मोबाइल की जो वैल्यू है वो seventy nine thousand nine hundred ninety nine या फिर इससे अबव है तब आपको जो डिस्काउंट एडिशनल मिलेगा वो तीन हज़ार रुपये तक का मिल जाएगा। ओवरऑल आप पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये तक का बोनस ऑफर ले सकते हैं। एंड इसके अलावा जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं उन सभी के ऊपर भी आपको बोनस ऑफर मिलेगा। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के ऊपर आप मैक्सिमम पंद्रह सौ रुपये का बोनस ऑफर ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपके जो कार्ड की वैल्यू यानी कि आप जो शॉपिंग कर रहे हैं वो forty nine thousand nine hundred ninety nine rupees या फिर इससे ऊपर की अगर आप शॉपिंग करते हैं तब आपको पंद्रह सौ रुपये का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड सो इस वीडियो के अंदर मैंने जितने भी ऑफर एक्सप्लेन किए हैं, अगर आप इन ऑफर को लेना चाहते हैं तो आपको जो मिनिमम ऑर्डर करना होगा वो दो हज़ार रुपये करना होगा। अगर आप ग्रोसरी या फिर Flipkart की हेल्थ के अंदर जाके किसी भी प्रोडक्ट को बाई करते हैं और अगर आप ऑफर लेना चाहते हैं तो आपको मिनिमम दो हज़ार रुपये का ऑर्डर करना होगा। एंड सो अगर अदर कैटेगरी की अगर बात की जाए तो अदर कैटेगरी के अंदर आपको ऑफर लेने के लिए आपको मिनिमम पाँच हज़ार रुपये का ऑर्डर करना होगा, तभी आप ये ऑफर ग्रैब कर सकते हैं। एंड चलिए दोस्तों, अब मैं आपको प्रैक्टिकली ये सभी ऑफर अप्लाई करके दिखाता हूं किसी एक प्रोडक्ट के ऊपर। तो जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, फिलहाल यहां से मैंने सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी थ्री जो कि एक लाख चौदह हज़ार नौ सौ नब्बे यानी कि लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये का मोबाइल है, इसको अपने कार्ट के अंदर डाल दिया है। चलिए फिलहाल हम इस फोन को बाई करने की कोशिश करते हैं और हम देखते हैं कि इस मोबाइल के ऊपर हम मैक्सिमम डिस्काउंट कितना ले सकते हैं अलग अलग कार्ड के ऊपर। तो सिंपली हम यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं एंड जैसे यहाँ हम कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ मेरा Flipkart Axis Bank का जो क्रेडिट कार्ड है वो मुझे शो हो चुका है। चलिए ऑफर डिटेल के अंदर चलते हैं और यहाँ तीन ऑफर अप्लाई हो चुके हैं। तो Flipkart Axis bank credit card के ऊपर इस मोबाइल को बाई करने के दौरान यहाँ हमें एक ऑफर पैंतालीस सौ रुपये का मिल रहा है। मिनिमम ऑर्डर वैल्यू पाँच हज़ार होनी चाहिए। तो फिलहाल हमारा जो ऑर्डर है वो एक लाख का है, तो यहाँ हमें पैंतालीस सौ का डिस्काउंट एक मिल गया और पाँच परसेंट हमारा जो क्रेडिट कार्ड का ऑफर है उसके हिसाब से पाँच सौ का डिस्काउंट हमें अलग से मिल रहा है। और पाँच परसेंट कैशबैक की अगर हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पचपन सौ पाँच रुपये का हमारा जो कैशबैक है वो हमें अलग से मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर यहाँ टोटल अगर डिस्काउंट की बात की जाए तो अप्रॉक्स दस हज़ार पाँच सौ के आसपास का हमें डिस्काउंट मिल रहा है Flipkart Axis bank credit card से अगर हम इस मोबाइल को बाई करते हैं। एंड चलिए हम बाकी अदर क्रेडिट कार्ड से ट्राई करके देखते हैं कि हमें कितना डिस्काउंट मिलेगा। तो फिलहाल अगर हम आईसीआईसीआई बैंक के अमेजॉन वाले क्रेडिट कार्ड से इस फोन को बाई करने की कोशिश करते हैं तो केवल हमें यहाँ चार हज़ार रुपये का ही ऑफर मिलेगा। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये क्रेडिट कार्ड जो आईसीआईसीआई बैंक का अमेजॉन वाला है वो फिलहाल BIG Billion Day Sale के अंदर वैलिड नहीं है। यहाँ आपको जो चार हज़ार का डिस्काउंट मिल रहा है ये किसी भी कार्ड पे मिल जाएगा। फिलहाल हम यहाँ आईसीआईसीआई का नॉर्मल क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट करते हैं और यहाँ नॉर्मल क्रेडिट कार्ड के ऊपर आपको दस हज़ार रुपये तक का डिस्काउंट मिल रहा है। चलिए एक बार डिटेल्स में चलते हैं एंड डिटेल्स में जाने के बाद यहाँ आपको तीन हज़ार रुपये का जो डिस्काउंट है वो आपको एक्स्ट्रा बोनस ऑफर के दौरान मिल रहा है, जैसा मैंने अभी आपको बोनस ऑफर के बारे में एक्सप्लेन किया था। अभी हमारे जो कार्ड की वैल्यू है, यानी कि हमारे प्रोडक्ट की जो वैल्यू है वो seventy nine thousand nine hundred ninety nine rupees से ज़्यादा है, इसलिए तीन हज़ार का डिस्काउंट मुझे एडिशनली बोनस ऑफर के दौरान मिल रहा है। और साथ में मेरे कार्ड की जो वैल्यू है वो twenty nine thousand nine hundred nine से भी ज़्यादा है, तो मुझे ये वाला भी ऑफर मिल रहा है। यहाँ एक हज़ार अलग से मिल रहा है मुझे, और साथ में चार हज़ार तो ये नॉर्मली चल ही रहा है इस मोबाइल के ऊपर, तो चार हज़ार का डिस्काउंट ये मिल गया। और साथ में मेरे कार्ड की जो वैल्यू है वो thirty nine thousand nine hundred ninety nine से ज़्यादा है, तो फिलहाल मुझे बोनस ऑफर एक और मिल गया एक हज़ार रुपये का। तो कुल मिला के मेरे इस मोबाइल के ऊपर मुझे तीन बोनस ऑफर मिल चुके हैं। एंड उसके बाद जो दस परसेंट का जो ऑफर है क्रेडिट कार्ड के ऊपर वो मुझे अलग से मिल रहा है हज़ार रुपये का। जैसा कि आप देख रहे हैं हज़ार रुपये का मुझे ऑफर एक और मिल गया। तो ओवरऑल यहाँ मुझे दस हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है नॉर्मल कार्ड से, और Flipkart के कार्ड से मुझे मिल रहा है लगभग दस हज़ार पाँच सौ का डिस्काउंट। एंड सो अगर इसके अलावा हम Axis Bank के अगर नॉर्मल क्रेडिट कार्ड को देखें तो नॉर्मल क्रेडिट कार्ड के ऊपर भी हमें यहाँ दस हज़ार का डिस्काउंट मिल रहा है। यहाँ चार हज़ार का नॉर्मल डिस्काउंट वो हमें मिल ही रहा है। उसके बाद एक हज़ार रुपये का हमें thirty nine thousand nine hundred ninety nine rupees के हिसाब से एक बोनस ऑफर मिल गया। Seventy nine thousand nine hundred ninety nine के हिसाब से हमें एक और बोनस ऑफर मिल गया, और twenty nine thousand nine hundred ninety nine के हिसाब से हमारा एक और ऑफर हमें मिल चुका है। कुल मिला के हमारे तीन बोनस ऑफर हमें मिल चुके हैं, और साथ में हमारा जो दस परसेंट डिस्काउंट है एक हज़ार रुपये का जो बेस ऑफर के दौरान हमें मिल रहा है वो मिल गया। तो ओवरऑल यहाँ भी हमें दस हज़ार का डिस्काउंट मिल रहा है। एक बार हम यहाँ पर इस फ़ोन को ईएमआई पे भी बाई करके देखते हैं और देखते हैं कि जो ऑफर वगैरह है वो किस तरह से काम कर रहे हैं। अगर यहाँ मैं ईएमआई को सेलेक्ट करता हूँ तो ईएमआई को सेलेक्ट करने के बाद अगर हम यहाँ आईसीआईसीआई बैंक के कार्ड को सेलेक्ट करते हैं तो दोस्तों इस फ़ोन को ईएमआई पर बाई करने पर ऑलमोस्ट मुझे सेम वही ऑफर मिल रहे हैं जो कि नॉन ईएमआई ट्रांजैक्शन के ऊपर मिल रहे थे। फ़र्क सिर्फ इतना है कि यहाँ ईएमआई ट्रांजैक्शन करने पर जो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट हज़ार रुपये मिल रहा था पहले, अब वो बढ़ के पंद्रह सौ रुपये हो गया। तो कुल मिला के आप इस फ़ोन को ईएमआई पर अगर बाई करते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये का एडिशनली फ़ायदा हो जाएगा। वहीं अगर Flipkart के Axis Bank credit card की बात की जाए तो अगर आप इस फ़ोन को ईएमआई पे बाई करते हैं तब आपको बहुत बड़ा लॉस होने वाला है, because अगर आप Flipkart के Axis Bank credit card से किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे बाई करते हैं तो जो आपको पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक मिलता है वो नहीं मिलता। तो यहाँ आपको बहुत ज़्यादा घाटा हो जाएगा अगर आप ईएमआई पे बाई करते हैं Flipkart के Axis Bank credit card से किसी भी प्रोडक्ट को। एंड उसके बाद अगर हम नॉर्मल Axis Bank के अगर क्रेडिट कार्ड की बात करें तो यहाँ आपको ऑलमोस्ट वही सेम ऑफर मिलेंगे जो कि आपको नॉन ईएमआई ट्रांजेक्शन के ऊपर मिल रहे थे। फ़र्क सिर्फ इतना है कि यहाँ आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे बैंक ऑफर के दौरान, जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड चलिए फिलहाल हमारा ये तो एक लाख रुपए तक की अमाउंट का प्रोडक्ट हो गया। अब हम यहाँ पर एक प्रोडक्ट और चेक करके देखते हैं जिसकी कार्ड वैल्यू थोड़ी कम रहेगी। तो फिलहाल यहाँ से मैंने Realme 11 Pro को सेलेक्ट कर लिया है जो कि twenty five thousand nine hundred ninety nine rupees का है। चलिए हम एक बार इसको सेलेक्ट करते हैं, बाई now पे क्लिक करते हैं और देखते हैं कि जो ऑफर वगैरह हैं वो किस तरह से काम कर रहे हैं। तो दोस्तों जैसा कि अभी आप देख रहे हैं Flipkart Axis bank credit card के अंदर आपको पाँच परसेंट के हिसाब से पाँच सौ का ऑफर मिल रहा है और साथ में आपको पाँच परसेंट का एक कैशबैक मिल रहा है बारह सौ अठहत्तर रुपये का।
तो अभी हम बैक लेते हैं और नॉर्मल क्रेडिट कार्ड के ऊपर अप्लाई करके देखते हैं। तो यहाँ स्टेट बैंक पे भी आपको हज़ार का डिस्काउंट मिल रहा है, आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड पे आपको हज़ार का डिस्काउंट मिल रहा है। अगर हम डिटेल्स में चलें तो केवल हज़ार रुपये का ही डिस्काउंट मिल रहा है। और अगर हम नॉर्मल Axis Bank के क्रेडिट कार्ड से देखें तो यहाँ भी आपको हज़ार रुपये का ही डिस्काउंट मिलेगा। तो फिलहाल इस फोन को अगर हम Flipkart के Axis Bank credit card से नॉर्मली अगर हम बाई करते हैं तब हमें Flipkart के Axis Bank credit card से बाई करने में फ़ायदा होगा, because हमें वहाँ ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा। अगर हम यहाँ ईएमआई ट्रांजेक्शन की अगर बात करें तो ईएमआई ट्रांजेक्शन करने पे हमें जो नॉर्मल क्रेडिट कार्ड है उनसे बाई करने पे फ़ायदा होगा। जैसा कि आप Flipkart के Axis Bank credit card से देखें तो केवल आपको पाँच परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा ईएमआई ट्रांजेक्शन करने पे। वहीं अगर आप आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड से देखें तो यहाँ आपको डिस्काउंट मिलेगा पूरा पंद्रह सौ रुपये का। तो दोस्तों अगर फिलहाल अभी आप ईएमआई ट्रांजेक्शन पर किसी फ़ोन को बाई कर रहे हैं तो आप नॉर्मल क्रेडिट कार्ड से बाई कीजिए। अगर आप नॉर्मली बिना किसी ईएमआई के ट्रांजेक्शन के प्रोडक्ट को बाई करना चाहते हैं तो आप Flipkart के Axis Bank credit card को ट्राई कर सकते हैं। वैसे आप दोनों तरह के ऑफ़र को पहले ट्राई करके देखें कि किससे आपको ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है और उसी के बाद आप उस ऑफ़र को अप्लाई करें और आप अपने प्रोडक्ट को बाई कर सकते हैं।